नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। और आज के इस वीडियो में हम कक्षा 12 का टॉपिक लेकर चल रहे हैं, नाभिकीय संलयन। देखिए दोस्तों, ये एक नाभिकीय अभिक्रिया का प्रकार है और इस प्रकार की नाभिकीय अभिक्रिया में दो हल्के नाभिक, छोटे नाभिक मिलकर एक भारी नाभिक का निर्माण करते हैं, बड़े नाभिक का निर्माण करते हैं। तो नाभिकीय संलयन अभिक्रिया किसे कहते हैं, सुन लीजिए कि वे नाभिकीय अभिक्रियाएं जिनमें हल्के नाभिक मिलकर बड़े नाभिक का निर्माण करते हैं, नाभिकीय संलयन अभिक्रियाएं कहलाती है। तो इसमें हल्के नाभिक मिलेंगे और बड़े नाभिक का निर्माण करते हैं। इससे पहले हमने देखा कि नाभिक के विखंडन में एक जो भारी नाभिक होता है वो दो हल्के नाभिकों में टूटता है। यहां पर काफी छोटे नाभिक होंगे जिनकी द्रव्यमान संख्या 30 से लगभग कम होती है, 30 से कम होती है, तो वो आपस में मिलकर एक भारी नाभिक का निर्माण कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, इस प्रक्रिया के दौरान अत्यधिक मात्रा में ऊर्जा का उत्सर्जन होता है। और वो ऊर्जा आई कहां से? जब दो हल्के नाभिक मिलकर एक भारी नाभिक का निर्माण करते हैं तो जो उत्पाद बनता है उसका द्रव्यमान अभिकारकों के द्रव्यमान से कम होता है, और जो द्रव्यमान में कमी आती है वो आइंस्टीन के द्रव्यमान ऊर्जा संबंध के अनुसार ऊर्जा में कन्वर्ट हो जाती है दोस्तों। तो यहां पर अब हम इसको परिभाषित करते हैं, इसके एग्जाम्पल भी हम आप लोगों के सामने रखेंगे। तो देखिए कि वे नाभिकीय अभिक्रियाएं, वे नाभिकीय अभिक्रियाएं, वे नाभिकीय अभिक्रियाएं जिनमें दो हल्के नाभिक मिलकर, जिनमें दो हल्के नाभिक मिलकर, हल्के नाभिक मिलकर भारी नाभिक का निर्माण करते हैं, भारी नाभिक का निर्माण करते हैं। दो हल्के नाभिक मिलकर भारी नाभिक का निर्माण करते हैं, नाभिकीय संलयन अभिक्रियाएं कहलाती है। नाभिकीय संलयन अभिक्रियाएं, नाभिकीय संलयन अभिक्रियाएं कहलाती है। इन अभिक्रियाओं को हम nuclear fusion रिएक्शन कहते हैं। अब देखिए इनके एग्जाम्पल्स यहां पर हम देखेंगे। हम हाइड्रोजन परमाणु को हाइड्रोजन परमाणु के साथ में संलयित करेंगे तो देखिए क्या बनता है। जब एक हाइड्रोजन का परमाणु दूसरे हाइड्रोजन परमाणु के साथ में संलयित होता है तो ये एच वन टू हाइड्रोजन के समस्थानिक का निर्माण करता है, ड्यूटेरियम का यहां पर निर्माण होता है। साथ में एक अन्य कण भी बाहर निकलता है जिसको हम पॉजिट्रॉन कह रहे हैं, E plus zero plus one zero. तो इसका मतलब है कि ये धनात्मक कण होता है, पॉजिट्रॉन होता है, जिसका आवेश प्रोटॉन के आवेश के बराबर और इसका जो द्रव्यमान है वो इलेक्ट्रॉन के बराबर होता है। जब पॉजिट्रॉन का उत्सर्जन होता है तब यहां पर एक न्यूट्रिनो नामक कण का उत्सर्जन भी होता है, साथ में ऊर्जा भी उत्सर्जित होती है दोस्तों। तो यहां पर ये जो रिएक्शन है वो नाभिकीय संलयन अभिक्रिया का उदाहरण है। H one one, H one one मिलकर एच वन टू का निर्माण करते हैं। साथ में यहां पर ये पॉजिट्रॉन नामक कण का उत्सर्जन होता है। ये पॉजिट्रॉन इलेक्ट्रॉन का प्रतिकण होता है, ये इलेक्ट्रॉन का प्रतिकण है, इलेक्ट्रॉन जैसा ही है लेकिन इसकी जो प्रकृति है वो इलेक्ट्रॉन के विपरीत होती है। इसका जो द्रव्यमान है वो इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान के बराबर होता है। इसका जो आवेश है वो इलेक्ट्रॉन के आवेश के बराबर लेकिन धनात्मक होता है। तो ये इसका आवेश होता है दोस्तों। तो इसका जो चक्रण है वो इलेक्ट्रॉन के चक्रण की विपरीत दिशा में भी होता है। तो ये है पॉजिट्रॉन, इलेक्ट्रॉन का प्रतिकण जिसका द्रव्यमान इलेक्ट्रॉन के बराबर, आवेश इलेक्ट्रॉन के बराबर लेकिन धनात्मक होता है। इसके साथ में पाउली ने यह भी कहा कि इस पूरी रिएक्शन के अंदर कोणीय संवेग और ऊर्जा संरक्षित तभी रहेगी जब एक अति सूक्ष्म कण की हम परिकल्पना करते हैं। ये जो न्यू है ये कहलाता है न्यूट्रिनो। न्यूट्रिनो नामक कण है, ये अति सूक्ष्म पार्टिकल होता है जिसका द्रव्यमान बहुत कम दस की घात माइनस पचहत्तर किलोग्राम की कोटि का होता है। ये आवेश रहित पार्टिकल होता है लेकिन इसका चक्रण होता है और ये कोणीय संवेग संरक्षण के लिए इस इक्वेशन के अंदर ये पार्टिकल्स को हम दिखाते हैं, ये उत्सर्जित होता है। साथ में यहां पर कुछ ऊर्जा का भी उत्सर्जन होगा। उसके पीछे रीजन यह है कि अभिकारकों का जो द्रव्यमान है वो अधिक, उत्पादों का जो द्रव्यमान है वो कम होता है। तो द्रव्यमान में जो कमी आती है वो आइंस्टीन के द्रव्यमान ऊर्जा संबंध के अनुसार ऊर्जा में कन्वर्ट हो जाती है, ऊर्जा में रूपांतरित हो जाती है। आप इसका और भी एग्जाम्पल यहां पर देख सकते हैं। देखिए दोस्तों क्या है, यदि H12 आपके पास में है तो H12 को आप रिएक्ट करवा सकते हैं, अभिक्रिया करवा सकते हैं फिर से H12 के साथ में। जब H12 और H12 आपस में मिलेंगे तो ये हमें हमारे पास में मिलेगा H13, तो साथ में H11 का उत्सर्जन यहां पर होता है। तो द्रव्यमान संख्या मिला लीजिए, चार होनी चाहिए, परमाणु क्रमांक भी दो होना चाहिए। यहां पर आप देखेंगे कि साथ में कुछ ऊर्जा का भी उत्सर्जन होता है। तो ये दूसरा एग्जाम्पल है नाभिकीय संलयन अभिक्रिया का। अब दोस्तों अभिकारकों का जो द्रव्यमान है वो अधिक, उत्पादों का द्रव्यमान है वो कम। तो द्रव्यमान में आई जो कमी है वो आइंस्टीन के द्रव्यमान ऊर्जा संबंध के अनुसार ऊर्जा में कन्वर्ट हो जाती है, ऊर्जा में रूपांतरित हो जाती है। तो देखिए क्या है, नाभिकीय संलयन अभिक्रिया में, नाभिकीय संलयन अभिक्रिया में अभिक्रिया में उत्पादों का द्रव्यमान, उत्पादों का द्रव्यमान अभिकारकों के द्रव्यमान से कम होता है, अभिकारकों के द्रव्यमान से कम होता है, अभिकारकों के द्रव्यमान से कम होता है। द्रव्यमान में आई यह कमी, द्रव्यमान में आई यह कमी, द्रव्यमान में आई यह कमी आइंस्टीन के द्रव्यमान ऊर्जा संबंध के अनुसार, आइंस्टीन के द्रव्यमान ऊर्जा संबंध के अनुसार, आइंस्टीन के द्रव्यमान ऊर्जा संबंध के अनुसार ऊर्जा में बदल जाती है, अनुसार ऊर्जा में बदल जाती है। तो दोस्तों नाभिकीय संलयन अभिक्रिया में अत्यधिक मात्रा में ऊर्जा का उत्सर्जन होता है। इन अभिक्रियाओं में, इन अभिक्रियाओं में अत्यधिक मात्रा में जो नाभिकीय विखंडन है उससे कई गुणा अत्यधिक मात्रा में ऊर्जा का उत्सर्जन होता है, अत्यधिक मात्रा में ऊर्जा का उत्सर्जन होता है दोस्तों। तो ये इसका एक एग्जाम्पल हम आपको बताते हैं कि नाभिकीय संलयन अभिक्रिया कहां पर होती है। तो नाभिकीय संलयन अभिक्रिया सूर्य और तारों पर नाभिकीय संलयन अभिक्रिया होती है। सूर्य और तारों पर जो होने वाली अभिक्रियाएं हैं वो नाभिकीय संलयन अभिक्रिया होती है। और कैसी रिएक्शन होती है उसके लिए हमारा जो अगला वीडियो है उसमें आप अवश्य देख सकते हैं कि इसके साथ में हम बात करें हाइड्रोजन बम, तो हाइड्रोजन बम है वो नाभिकीय संलयन अभिक्रिया पर आधारित होता है और ये परमाणु बम की तुलना में ज्यादा घातक होता है, इससे काफी ज्यादा ऊर्जा का उत्सर्जन होता है। अब जो नाभिकीय संलयन अभिक्रियाएं होती है, संपन्न होती है, तो उनके लिए आवश्यक कंडीशंस कौन-कौन सी है वो समझ लीजिए कि एक तो उच्च तापमान की आवश्यकता होती है। नाभिकीय संलयन अभिक्रिया तभी होगी जब तापमान बहुत ज्यादा हो। देखिए दोस्तों, तापमान है लाखों डिग्री सेंटीग्रेड, दस की घात सात, दस की घात आठ केल्विन तक का तापमान चाहिए। तो लाखों डिग्री सेंटीग्रेड का जब तापमान होता है तब नाभिकीय संलयन अभिक्रिया संपन्न होती है और इतना ज्यादा तापमान है किसी प्रयोगशाला में संभव नहीं होता। तो किसी भी नाभिकीय संलयन अभिक्रिया को संपन्न करवाने के लिए पहले परमाणु बम से विस्फोट किया जाता है, तब जाकर नाभिकीय संलयन अभिक्रिया हमारे यहां पर पृथ्वी पर संपन्न हो पाती है दोस्तों। तो नाभिकीय संलयन अभिक्रिया के लिए आवश्यक जो शर्त है कि अत्यधिक तापमान चाहिए, दस की घात आठ केल्विन तापमान की आवश्यकता होती है। फिर दूसरी कंडीशन क्या है कि संलयित होने वाले नाभिक पास-पास में होने चाहिए। यदि नाभिक बिल्कुल पास-पास में है तो उनका आपस में संयोजन होगा, और एक नाभिक बहुत दूर है, दूसरा नाभिक यदि उनके बीच में डिस्टेंस काफी ज्यादा है तो उनका संलयन भी नहीं होगा दोस्तों। तीसरी जो कंडीशन है कि संलयित होने वाले जो नाभिक है उनका द्रव्यमान भी अत्यधिक होना चाहिए, अन्यथा संलयित होने की जो प्रक्रिया है वो संभव नहीं हो पाएगी। तो दोस्तों इस वीडियो में आपने देखा कि नाभिकीय संलयन अभिक्रिया क्या होती है, नाभिकीय संलयन अभिक्रिया के एग्जाम्पल्स हमने देखे और इसके साथ में हमने आपको बताया कि संलयन होने के लिए कौन सी शर्तें जरूरी है, कौन सी कंडीशंस की आवश्यकता होती है। आज के इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।